Hello guys, welcome to the car show. आज आपके सामने है all new 2024 Toyota Urban Cruiser Taisor. Toyota Taisor का प्राइस बेसिकली स्टार्ट हो जाता है 7.74 लाख रुपीस से और जाता है 13.04 लाख रुपीस तक। इस कार के अंदर आपके यहाँ पे काफ़ी सारे वेरिएंट्स और दो इंजन ऑप्शंस ऑफर किए जाते हैं। वेरिएंट्स की अगर हम सबसे पहले बात करें तो यहाँ पर इसमें आ जाता है E, S, S plus, G और वी वेरिएंट्स। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं इसके सबसे ज़्यादा डिमांडिंग वेरिएंट के बारे में, जो कि है इसका S plus variant. And most probably पहली वीडियो आप ये एस प्लस वेरिएंट की देख रहे होगे, तो यार चैनल को आज से सब्सक्राइब कर देना। बाकी लोग सब देख सकते हो ग्रे कलर के अंदर एस प्लस वेरिएंट के कुछ इस तरह के यहाँ पर रहने वाले हैं। इंजन यहाँ पे दो आ जाता है, 1.2 लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल और 1.0 लीटर टर्बो पेट्रोल। सबसे पहले आपको यहाँ पर इसमें कुछ इस तरह की फ्रंट ग्रिल देखने को मिल जाती है, जो कि यहाँ पे मैट ब्लैक कलर के अंदर दी गई है। सेंटर में आपको यहाँ पे टोयोटा का लोगो देखने को मिल जाता है। क्रोम इंसर्ट्स आपको यहाँ पे पूरे देखने को मिलेंगे, जो कि कनेक्ट हो जाते हैं इसकी डीआरएल्स के साथ। यहाँ पर आपको dual function LED DRLs plus side turn indicators मिल जाते हैं। फिर नीचे आपको यहाँ पे ट्रायो बीम एलईडी हेडलैम्प यूनिट मिलता है। दो यूनिट्स यहाँ लो बीम के लिए, एक यहाँ पर इसमें हाई बीम के लिए दिया गया। बाकी ऐसे कुछ यहाँ पर इसका कंप्लीट एलईडी सेटअप आपको देखने को मिलेगा। लाइट्स का थ्रो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया फ्रॉन्क्स के अंदर हमने देखा ही हुआ है। बाकी नीचे आपको सिल्वर कलर में स्किड प्लेट मिल जाएगी और ये हमारा नंबर प्लेट एरिया। कोई भी फॉग लाइट वगैरह इस कार में नहीं आने वाली है। बाकी ओवरऑल जो फ्रंट प्रोफाइल का लुक है कैसा कुछ लग रहा है मेरे को ना कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। बढ़ते हैं अब कार के साइड प्रोफाइल की तरफ, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे इसके अंदर 16 इंचेस के ब्लैक कलर के अंदर अलॉय व्हील्स, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं। एंड आपको कैसे लगे कमेंट करके आप बता सकते हो। 195 60 आर 16 टायर प्रोफाइल है। फ्रंट टू डिस्क ब्रेक्स हैं, पीछे साइड पर आपको ड्रम ब्रेक्स ही मिलेंगी। बाकी फुल बॉडी क्लैडिंग आपको मिल जाती है। ओवर वी एम्स आप इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट एंड फोल्ड दोनों ही कर पाओगे इस वेरिएंट के अंदर। इंडिकेटर भी यहीं पर इसके ऊपर दिया गया है। यहाँ पर आपको डोर हैंडल मिलता है, बॉडी कलर्ड, रूफ यहाँ पे प्लेन रहने वाली है, रूफ रेल्स आपको मिल जाएंगी। यहाँ पर इसमें शार्क फिन एंटीना, पीछे यहाँ पर इसमें रियर वाइपर वॉशर नहीं आ रहा है, डिफॉगर ज़रूर से आपको मिल जाएगा। टोयोटा का लोगो यहाँ सेंटर में है। Urban Cruiser Taisor की बैजिंग मिल जाएगी, एस प्लस वेरिएंट की बैजिंग यहाँ दी गई है। बाकी टेल लैम्प्स का डिज़ाइन कुछ इस तरह का है, कनेक्टेड टेल लैम्प्स है, लेकिन ग्लो यहाँ तक ही ये करने वाली है। हाई वेरिएंट्स के अंदर पूरी ये ग्लो करती है। एंड जो ओवरऑल बैक प्रोफाइल का लुक है वो कार का कुछ इस टाइप का यहाँ पर रहने वाला है। कैसी कुछ लग रही है कार मेरे को आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और ये इसका overall back side look grey colour के अंदर। बाकी अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा आपकी कार के लिए एक बहुत ही बढ़िया कार परफ्यूम के बारे में, जो कि है ये Involve वन का Snowfall Car Perfume. देखो यार इतनी ज़्यादा गर्मी हो रही है, एक ठंडक भरा एहसास तो चाहिए होता है ना कार के अंदर। इसको बाय कर लो, एक बहुत ही बढ़िया सी फीलिंग आपको मिलेगी इसको कार के अंदर लगाने के बाद। बहुत ही रिफ्रेशिंग एंड सूदिंग फ्रेग्रेंस इसकी। ऊपर यहाँ पे फ्रेग्रेंस कंट्रोल लिड भी आ जाता है, मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। ज़रूर से अगर इसे बाय करें, लिंक इसका ना आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और the car show coupon code use करने पर Flat 10% का इसके ऊपर आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। बाकी अभी के लिए यहाँ पर रख देते हैं इस बॉटल होल्डर में। एंड कीज़ की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर कुछ इस तरह की टोयोटा की कीज़ आ रही है इस कार के अंदर। एंड यहाँ पर आपको लॉक और अनलॉक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे इसको इंसर्ट कर पाओगे। हुड खोल लेते हैं यहाँ से एक बारी कार का।
एंड इंजन की थोड़ी और डिटेल में बात कर लेते हैं। तो यार देखो यहाँ पर ना इसमें 1.2 लीटर का जो पेट्रोल इंजन ऑफर किया जा रहा है इस पर्टिकुलर वेरिएंट के अंदर, वो ना सेम आपको फ्रॉन्क्स में मिलता है। एंड ये इंजन इसके अंदर प्रोड्यूस करता है 89 पीएस की पावर और साथ साथ निकाल कर देता है 113 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। और यार हुड बहुत ज़्यादा ना गर्म हुआ हुआ है, हाथ में नहीं लग रहा। तो यार इतनी गर्मी में बना रहा हूँ, एक लाइक तो बनता है यार वीडियो करना। तो यहाँ पर अगर हम सबसे पहले इसका डोर पैड देखते हैं तो कुछ इस तरह का आपको ड्यूल टोन में मिल जाएगा। ऑल फोर पावर विंडो कंट्रोल्स मिलते हैं, ओवर में से जस्ट फोल्ड हो जाएंगे। यहाँ पर ब्लैक डोर हैंडल है, फैब्रिक फिनिशिंग मिलेगी, बॉटल होल्डर स्पीकर वगैरह आपको मिल जाता है। सीट्स के अंदर यहाँ पे हाइट एडजस्टमेंट मिल जाएंगे, बाकी एडजस्ट आगे पीछे आप इसे कर सकते हैं। और अब मैं आ चुका हूँ कार के अंदर। एंड वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो ज़रूर से वीडियो को लाइक और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। बाकी अगर कोई सी भी कार बिना वेटिंग पीरियड के जल्द से जल्द बाय करना चाहते हैं तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर हम डैशबोर्ड देखें तो कुछ इस टाइप का है यहाँ पर ये। एंड स्टीयरिंग व्हील यहाँ पर आप देख सकते हो, वैसे कुछ ये आपको मिल जाता है। सेंटर में टोयोटा का लोगो, यहाँ पर आपको मीडिया एंड टेलीफोनी कंट्रोल्स मिल जाएंगे। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ इस टाइप का आपको यहाँ दिया गया, वाइट इल्यूमिनेशन के साथ है। सेंटर में इसकी एम आई डी स्क्रीन, एडजस्ट आप इसको टिल्ट वे में कर सकते हैं। एक ए सी वेंट है, नीचे आपको ट्रैक्शन ऑन ऑफ का स्विच मिलता है, ऑटो इंजन ऑन ऑफ है, हेडलाइट लेवलर है, तीन पेडल्स है, मैनुअल है क्योंकि हुड यहाँ से ओपन होगा, फ्यूल लिड यहाँ से ओपन होगी। स्क्रीन की अगर हम बात करते हैं तो सेवन इंचेस की दी गई है, वायरलेस एप्पल कार प्ले सपोर्ट करेगी, एंड्रॉयड ऑटो भी, और आपको यहाँ A M F Bluetooth U S B जैसे बेसिक फीचर्स मिल जाएंगे। कार के रिलेटेड भी आप यहाँ पे काफ़ी सारी इसमें इन्फॉर्मेशन देख सकते हो। और अभी आपको स्क्रीन दिखा रहा था, फ़ोन सच्ची ओवर हीट हो गया था, मेरे को वेट करना पड़ा दस मिनट, फिर जाके फिर वीडियो बनाई। इसी में यहाँ पे ठंडा करा कार ही ऑन करके। बाकी यहाँ पे फुली ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आ जाता है इस वेरिएंट के अंदर, ये आप देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है ओवरऑल ये वाला पार्ट भी। और नीचे आपको यहाँ पे दो बॉटल होल्डर्स मिल जाएंगे, स्टोरेज स्पेस है, यूएसबी का पोर्ट आपको मिल जाता है, साथ ही ट्वेल्व वोल्ट्स का पावर आउटलेट है। ऐसे कुछ यहाँ पे फाइव स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स आएगा। रिवर्स गियर लगाने पर आपको सिर्फ और सिर्फ सेंसर्स का डिस्प्ले देखने को मिलता है, कोई भी कैमरा वगैरह नहीं आ रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी एम आई डी स्क्रीन थोड़ी और डिटेल में भी। और अगर हम बात करते हैं सीट्स की, तो यहाँ पर इसमें कुछ इस टाइप की सीट्स आ जाती हैं, ब्लैक एंड थोड़ा पर्पलिश ब्राउन कलर के अंदर आपको यहाँ सीट्स दी गई हैं। कुछ ये ऐसी सीट्स आपको मिलती है, काफ़ी अच्छी लग रही है ओवरऑल मेरे को तो ये। आप कैसी लग रही है आप कमेंट सेक्शन में को बता सकते हैं। बाकी सेफ्टी की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर इस वेरिएंट के अंदर सिर्फ फ्रंट टू एयर बैग्स आएंगे, सिक्स एयर बैग्स का ऑप्शन आपको हाई वेरिएंट्स में देखने को मिलेगा। बाकी, अ, फ्रंट टू एयर बैग्स के अलावा आपको यहाँ A B S ready, brake assist, ISOFIX seat mount, traction control जैसे फीचर्स भी इसमें मिल जाते हैं। यहाँ पर इसमें manual day and night I R V M दिया गया है। यहाँ पर लाइट्स आ जाती हैं जो कि यहाँ पर इसमें हेलोजन में रहने वाली हैं। और इधर आपको वॉइस कमांड्स भी मिलेंगे, वैनिटी मिरर दिया गया है, इधर आपको कुछ भी नहीं मिलता, टिकट होल्डर वगैरह कुछ भी यहाँ पर इसमें नहीं दिया गया।
Fuel level is low. Please fill the tank immediately.
और तो यार ऐसे कुछ ये कैबिन है कंप्लीट, कैसे कुछ लग रहा है मेरे को आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। बाकी अब हम चल लेते हैं इसकी रियर सीट्स में एंड देखते हैं कि रियर सीट्स में कैसा कुछ कंफर्ट वगैरह मिल जाएगा। तो ये गई सबसे पहले तो इसका बैक डोर जो कि आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का आपको यहाँ ड्यूल टोन के अंदर देखने को मिलेगा। पावर विंडो का स्विच है, यहाँ पे फैब्रिक फिनिशिंग है, बॉटल होल्डर स्पीकर आपको मिल जाता है, चार स्पीकर्स दिए गए इस पर्टिकुलर वेरिएंट के अंदर। डोर ओपनिंग अच्छी खासी मिल जाती है। अंदर आपको तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं, आर्मरेस्ट नहीं आएगा किसी वेरिएंट के अंदर। आइसोफिक्स सीट माउंट्स आ जाएंगे यहाँ पर इस वेरिएंट के अंदर। बाकी three point seat belt and इसका रिमाइंडर हमेशा आता ही रहता है। बाकी यहाँ पर इसमें एसी वेंट्स मिसिंग है इस पर्टिकुलर वेरिएंट के अंदर। नीचे आपको ट्वेल्व वोल्ट का पावर आउटलेट मिलेगा। डैशबोर्ड लेआउट आप देख चुके हो कि ऐसा कुछ आपको कंप्लीट मिलने वाला है। यहाँ पर आपको स्टोरेज स्पेस वगैरह नहीं दी गया, मैप पॉकेट्स वगैरह इसमें नहीं है। वैसे स्पेस की बात करें तो स्पेस के मामले में एज सच कोई कमी नहीं है। नी रूम काफ़ी अच्छा है, लेग रूम भी काफ़ी अच्छा है, अंडर थाई सपोर्ट भी अच्छा है। एंड हेड रूम की अगर आप बात करते हैं तो मेरी हाइट सिक्स फीट है, तो हेड रूम मैं यहाँ पे कहूँगा कि decent amount of head room है, मतलब हल्का हल्का कहीं ना कहीं फील होता है कि टच होने वाला है। यहाँ पर लाइट आ जाती है हेलोजन में जो कि यहाँ दी गई है, एंड आगे भी आपको दो हेलोजन वाली ही मिलती है। यहाँ पर आपको कोट हुक भी मिल जाएगा। बाकी ऐसी कुछ है कार कंप्लीट अंदर से। एंड अब हम चेक कर लेते हैं इसका बूट। तो यहाँ पर आपको बेसिकली दिया गया एक electromagnetic tailgate opener button. Boot space यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो, काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव बूट स्पेस है। एंड ये जो पार्सल ट्रे है ये आपको इस वेरिएंट में मिल जाएगी। यहाँ पे कोई भी अलग से बूट लाइट नहीं दी गई है, ऐसी कुछ यहाँ स्टोरेज है अंदर। और ये स्पेयर व्हील है इसका सेम साइज सिक्सटीन इंचेस का ही, और ये सीट जो है सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट फंक्शन के साथ आ जाती है इस वेरिएंट के अंदर। बाकी अब बंद कर देते हैं इसके बूट को एंड अब बात कर लेते हैं अब इस कार के ऑन रोड प्राइस के बारे में। तो गाइस इस particular car Toyota Urban Cruiser Taisor का एक शोरूम प्राइस है एस प्लस वेरिएंट के अंदर 1.2 लीटर में 8.99 लाख रुपीस, और ये कार ऑन रोड आपको चंडीगढ़ के अंदर पड़ने वाली है अप्रॉक्सीमेटली 10.12 लाख रुपीस की। कार कैसी लगी मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। साथ ही में कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिलेगा Involve के Snowfall Car Perfume का, इसे जाकर ज़रूर से बाय करना ताकि एक मस्त फ्रेग्रेंस का आप मसाला ले सके अपनी कार में। बाकी तो चलो यार इतना ही था वीडियो के लिए। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक और साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना ऐसी और लेटेस्ट वीडियोस के लिए। Thank you.